हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel M S twelfth institute में। आज का जो क्लास होने वाला है क्लास ट्वेल्व बायोलॉजी का जो चैप्टर वन जीवों में जनन का हम लोग वन लाइनर कर रहे थे, तो पार्ट वन में आप लोग का जो है यानी लैंगिक जलन जनन, अलैंगिक जनन, उसके बाद जीवन अवधि, ब्रायोफिलम, ये सब के बारे में हम लोग कंप्लीट कर लिए थे। द्विखंडन, अमीबा, ये सब पैरामेशियम, ये सब ए टू जेड जो है हम लोग कवर कर लिए थे। ठीक है दोस्तों, तो आज हम लोग पार्ट टू में पूरा एंड करने वाले हैं चैप्टर को। तो जो भी स्टूडेंट अगर 2024 में फाइनल बोर्ड एग्जाम देना चाहते हैं और वो अपना जीवन में अच्छा मार्क्स गेन करना चाहते हैं, तो वो जो है आप लोग इस क्लास को मिस नहीं कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि ये क्लास जो है आप लोग के लिए बहुत बहुत महत्वपूर्ण है, जिससे आप लोग का ऑब्जेक्टिव और Subjective दोनों जो है एक साथ पूरा करवा रहे हैं वन लाइनर के रूप में, जिससे आप लोग two marks, five marks A to Z cover कर सकते हैं और आप लोग को सोलह का सोलह चैप्टर बायोलॉजी में कम मिलने वाले हैं। तो इसीलिए आप लोग जो है अच्छे से कवर कर लीजिएगा हर एक क्वेश्चन को और नोट करते चलिएगा और क्लास में फोकस कीजिएगा, ना कि कैमरा में फोकस कीजिएगा। आजकल का बच्चे जो है कैमरा में फोकस ज़्यादा कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, कैमरा में फोकस नहीं, सीधे क्लास में फोकस कीजिए और क्वेश्चन को अच्छे से देखिए और क्वेश्चन नोट करते चलिएगा। नोट नहीं करना है, pdf ले लीजिएगा WhatsApp group, Telegram group से। WhatsApp group, Telegram group का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है या फिर कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया गया है, तो वहाँ से आप लोग ज्वाइन होकर के जरूर ले लीजिएगा pdf और याद कर लीजिएगा दोस्तों। तो चलिए हम लोग क्लास को शुरू करते हैं। तो देखिए हम लोग जो है जीवन अवधि, किशोरावस्था, परावस्था यानी कायिक अवस्था, जनन परावस्था, उसके बाद आयु वृद्धि, जीर्णता, बुढ़ापा, मृत्यु, अलैंगिक जनन, लैंगिक जनन, युग्मक ए टू जेड के बारे में कंप्लीट कर लिए थे। ठीक है, जनन, द्विखंडन, मुकुलन, कोनिडिया, ये सब हम लोग कंप्लीट कर लिए थे। तो चलिए हम लोग देखते हैं यानी आज हम लोग क्या करने वाले हैं। आज हम लोग करने वाले हैं, सबसे पहले आप लोग को यहाँ बता दें कि फंजाई के बारे में हम लोग अच्छे से बता दिए थे कि फंजाई जो होता है वह बाइसेक्सुअल अगर हो तो वह समथैलेसी कहलाता है, यानी फंजाई जब उभयलिंगाश्रयी हो तो वह समथैलेसी कहलाता, होमोथैलिक कहलाता। फंजाई जब एकलिंगाश्रयी हो तो विषमथैलेसी कहलाता है। नोट कर लीजिएगा। अब देखिए नेक्स्ट आप लोग को यहाँ से आप लोग को अच्छे से बता दें कि सबसे पहले हम लोग देखते हैं जीवन चक्र। जीवन चक्र कोई भी जीव का होता है तो कैसे उसका निर्माण होता है, भ्रूण का निर्माण, युग्मनज का निर्माण, युग्मक का निर्माण कैसे होता है। तो देखिए जीव के बारे में, तो जीव क्या होता है आपका द्विगुणित होता है। लिख लीजिए, नोट कर लीजिए, जीव क्या होता है, द्विगुणित होता है। और जीव में जब हम लोग मियोसिस करेंगे, मियोसिस मतलब क्या कि अर्धसूत्री विभाजन करेंगे, तो वो उससे आपका क्या हो जाता है, युग्मक का निर्माण हो जाता है। क्या हो जाता है, गेमिट का निर्माण हो जाता है। नोट कर लीजिएगा कि जीव में जब हम लोग अर्धसूत्री विभाजन करते हैं तो युग्मक का निर्माण हो जाता है। फिर युग्मक से और एक युग्मक अगर मिला लेंगे तो मिला देंगे तो उससे जो निर्माण होता है युग्मनज का निर्माण होता है। अगर आप लोग को पूछ दे कि युग्मनज का निर्माण कैसे होता है तो आप लोग को लिख लेना है, नोट कर लेना है कि दो युग्मक मिलकर के युग्मनज का निर्माण करते हैं। ठीक है दोस्तों, और युग्मक क्या होते हैं? तो युग्मक आपका हेप्लॉइड होते हैं। नोट कर लीजिएगा, युग्मक क्या होते हैं? हेप्लॉइड होते हैं। और युग्मनज क्या होते हैं? युग्न युग्मनज जो होते हैं वो आपका डिप्लॉइड होते हैं, यानी द्विगुणित होते हैं। ठीक है, ये भी नोट कर लीजिएगा। उसके बाद जायगोट जो है, जायगोट किसका निर्माण करता है? तो भ्रूण का निर्माण करता है। भ्रूण इंग्लिश में क्या बोलते हैं? एम्ब्रायो बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एम्ब्रायो। एम्ब्रायो क्या होता है? तो वो भी डिप्लॉइड होता है। नोट कर लीजिएगा, एम्ब्रायो क्या होता है? डिप्लॉइड होता है। यहाँ तक आप लोग को पूरा समझ में आ गया। नेक्स्ट देखते हैं आप लोग को, आप लोग का नेक्स्ट क्या है कि appearance of male and female gamete. देखिए इंग्लिश में है, आप लोग हिंदी में नोट कीजिए कि मेल और फीमेल युग्मक की उपस्थिति, मेल और फीमेल गैमेट में जो युग में जो युग्मक होते हैं उनकी उपस्थिति के बारे में देखते हैं। तो पहले बता दें कि मेल और फीमेल गैमेट जो उपस्थिति होती है अगर समान हो, सिमिलर हो, तो वो जो है समयुग्मक कहलाता है। अगर आप लोग को Subjective में पूछ दे कि समयुग्मक किसे कहते हैं, तो समयुग्मक के बारे में आप लोग अच्छे से जान लें कि समयुग्मक वह है जो जिसमें मेल और फीमेल गैमेट में जो है, मेल और फीमेल में जो है गैमेट मतलब युग्मक जो है समान हो, सिमिलर हो, समयुग्मक कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए आपका क्या है, यानी मेल और फीमेल में गैमेट अगर अलग हो, डिसिमिलर हो, तो वो विषम युग्मक कहलाता है, हेटेरोगैमेट कहलाता है। तो तो याद रहेगा आप लोग को कि मेल और फीमेल गैमेट अगर समान है तो समयुग्मक कहलाता है, मेल और फीमेल में गैमेट अगर अलग हो तो विषम युग्मक कहलाता है। नोट कर लीजिएगा दोस्तों, नोट करते चलिएगा ताकि आप लोग का जो है क्वेश्चन ना छूटे। इससे जो है objective subjective A to Z बन रहा है आप लोग का। बांस, देखिए बांस के बारे में आप लोग को ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि जीवन में एक बार किस कौन पुष्पित होता है, तो बांस होता है। तो यहीं पर बांस के बारे में आप लोग को वन लाइनर में दिए हैं कि फ्लावर्स वंस इन लाइफ, यानी जीवन में एक बार फूल आएंगे। इसमें क्या बांस में flowers one once in life, यानी लाइफ में एक बार पुष्प देते हैं तो वो आपका बांस देते हैं। ठीक है, ऑब्जेक्टिव में पूछ दें कि जीवन में एक बार फूल किसके आते हैं, तो बांस के। बांस के बारे में अगर बात करा जाए, हम बोला यानी बांस के बारे में अगर आप लोग को लिखने बोले तो आप लोग को लिख देना है बांस जो है जीवन में सिर्फ एक बार पुष्पित होता है, जीवन में सिर्फ एक बार पुष्पित होता है। ठीक है, नोट कर लीजिएगा। देखिए अब नेक्स्ट देखिए आपका स्ट्रोबिलेंथस कुंथियाना नीला कुरेंजी। ठीक है, इसके बारे में आप लोग अच्छे से पढ़ पढ़ लिए होंगे और ऑब्जेक्टिव जब करा रहे थे चैप्टर वाइज में तो आप लोग को बताए थे कि एस्ट्रोबिलेंथस कुंथियाना जो है वो बारह साल में एक बार पुष्पित होती है। ठीक है दोस्तों, नोट कर लीजिएगा, स्ट्रोबिलेंथस कुंथियाना जिसे हम लोग नीला कुरंजी बोलते हैं वो बारह साल में एक बार फूल आते हैं उसमें। ठीक है, और कब आए थे? सबसे पहले 2006 में आए थे, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, 2006 में आए थे। उसके बाद 2018 में लिखा, आए थे। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग देख लीजिएगा एनसीईआरटी, आप लोग का लाइन बाय लाइन क्वेश्चन है, एनसीईआरटी देखिएगा, ऐसे ही सेम इट इज ऐसा ही रहेगा। तो मैंने जो है आप लोग का, आप लोग को वन लाइनर के रूप में बनाया है, यानी अपने यानी लिख करके, ताकि आप लोग का जो है क्वेश्चन ना छूटे, क्योंकि बहुत बच्चे जो है ना एनसीईआरटी रीड नहीं करते हैं। इसीलिए जो है मैंने सोचा क्या कि उन लोग के लिए जो है अपने से लिख करके वो यानी शॉर्ट नोट बना करके बच्चों को प्रोवाइड करें और वो जो है अपना मार्क्स गेन कर सकें। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले देखिए मध्य चक्र, ओस्ट्रस साइकिल, और दूसरा क्या है मेंस्ट्रुअल साइकिल। नेक्स्ट पार्ट आपका क्या है, मध्य चक्र और ऋतुस्राव चक्र। तो इसके बारे में आप लोग को पता ही होगा ओस्ट्रस साइकिल और मेंस्ट्रुअल साइकिल के बारे में। तो सबसे पहले बता दें ओस्ट्रस साइकिल, ओस्ट्रस साइकिल किसमें होता है, तो नन प्राइमेट्स में होती है। ठीक है दोस्तों, किसमें होती है, नन प्राइमेट्स में होती है। लिख लेना है, मध्य चक्र किसमें होती है, नन प्राइमेट्स में। उनका एग्जाम्पल दीजिए कि ओस्ट्रस साइकिल किसमें होती है, तो गाय, भेड़ यानी सीप जिसे हम लोग बोलते हैं, देखिए सॉरी
सॉरी दोस्तों, देखिए यानी देखिए काओ, सीप, रैट, डॉग, ये सब क्या होते हैं, नन प्राइमेट्स होते हैं और इसमें क्या होते हैं, मध्य चक्र होते हैं। और उसके बाद नो ब्लीडिंग, इसमें जो है ब्लीडिंग नहीं होती है। ठीक है, लिख लेना है, इसमें जो है ब्लड का प्रक्रिया नहीं होती है। ठीक है दोस्तों, इसीलिए यहाँ पर लिख दिए हैं नो ब्लीडिंग। ठीक है, अब इसके बारे में हम लोग देखते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल के बारे में। मेंस्ट्रुअल साइकिल देख लीजिए, मेंस्ट्रुअल साइकिल होता क्या है, वो जो होता है आपका प्राइमेट्स में होती है। ठीक है, किसमें होती है, प्राइमेट्स में होती है। प्राइमेट्स का एग्जाम्पल क्या है, वो आपका मंकी, एप्स, ह्यूमन, यानी मंकी बंदर, लंगूर, उसके बाद आपका आदमी। ठीक है, उसमें क्या होती है आपका जो है मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है और ब्लीडिंग होती है इसमें। इसमें क्या होती है, ब्लीडिंग मतलब ब्लड का भाव होती है। ठीक है दोस्तों, आप लोगों को पता ही होगा, यानी जो गर्ल्स हैं उनको पता होगा, आप लोग बुरा नहीं मानिएगा, यानी गर्ल्स को पता है मेंस्ट्रुअल साइकिल के बारे में, उन, उनमें होती क्या है। तो बहुत लड़के को भी पता होंगे, यानी जो N C E R T read करते होंगे तो उनको पता होंगे कि मेंस्ट्रुअल साइकिल क्या होते हैं और ओस्ट्रस साइकिल क्या होते हैं। तो जो भी स्टूडेंट को नहीं पता आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। देखिए यानी पूरा इस ये करके बता रहे हैं, कंसेप्ट जो है पूरा बता रहे हैं आप लोग को, अच्छे से देखिएगा। फिर से देखिए मध्य चक्र, मध्य चक्र नन प्राइमेट्स में होती है, जो काउ, सीप, रेट, डॉग में होती है। पूछे जाते हैं कि इनमें से किसमें मध्य चक्र पाए जाते हैं, तो मध्य चक्र में पाए जाते हैं आपका जो है तीन उदाहरण दे देंगे, उसके बाद आपका गाय भी दे देंगे। तो गाय में जो होती है वो आपका मध्य चक्र होती है, भेड़ में जो होती है वो आपका मध्य चक्र होती है, अगर चूहा दे दे तो चूहा में भी मध्य चक्र होती है, कुत्ता दे दे तो कुत्ता में भी मध्य चक्र होती है। फिर ऐसे भी पूछे जाते हैं इनमें से किसमें ऋतुस्राव चक्र होती है, तो ऋतुस्राव चक्र के लिए आपको उदाहरण याद करना ही पड़ेगा कि मंकी बंदर, एप्स लंगूर, उसके बाद ह्यूमन आदमी, यानी उनका जो है उन पर जो है मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है और उसमें ब्लीडिंग होती है, ये याद रख लेना। ये मेन टॉपिक है, नो ब्लीडिंग और ब्लीडिंग, ये भी याद कर लेना। अब अगर आप लोग को पूछ दे कि मध्य चक्र और ऋतु ऋतुस्राव चक्र में अंतर क्या है, तो आप लोग बस इतना ही लिख लीजिएगा दोस्तों कि मध्य चक्र, देखिए एक पॉइंट दीजिएगा, उसके बाद लिखिएगा कि नॉन प्राइमेट्स, ठीक है, क्या लिखिएगा, नॉन प्राइमेट्स यानी मध्य चक्र के लिए। उसके बाद पॉइंट दे करके फिर लिख लीजिएगा आप लोग क्या कि काउ, सीप, रेड, डॉग, ऐसे लिख लीजिएगा। उसके बाद फिर पॉइंट दे दीजिएगा, उसके बाद लिखिएगा क्या, नो ब्लीडिंग। ये रहा, ये रहा आपका मध्य चक्र के बारे में। अब इसके, अब यहाँ ऋतुस्राव चक्र के बारे में फिर लिख देना है कि प्राइमेट्स होती है, उसके बाद आपका मंकी, एप्स और ह्यूमन में होती है और ब्लीडिंग में हो, ब्लीडिंग होती है इसमें, ठीक है, ये लिख लेना है, आप लोग को टू मार्क्स पक्का मिल जाएगा। और ये क्वेश्चन बहुत वी वी आई क्वेश्चन है, नोट कर लीजिएगा, इस बार पूछे जाने की संभावना बहुत है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, नेक्स्ट आपका क्या है, नेक्स्ट में आपका कि अंडर यूज और जरा यूज, यानी अंडर यूज और जरा यूज, ये ऑब्जेक्टिव में पूछे जाते हैं कि अंडर यूज क्या होते हैं। तो अंडर यानी इनमें से कौन अंडर यूज का उदाहरण है, तो अंडर यूज होता क्या है, वो भी पेरस जिसे इंग्लिश में बोलते हैं। तो आप लोग को बता दें कि अंडर यूज यानी लॉजिक वाला क्वेश्चन है। अंड, अंड मतलब क्या, अंडा, ठीक है, अंडा देने वाले क्या कहलाते हैं, अंडर यूज कहलाते हैं। और जरायुज यानी वीवीपेरस, वीवीपेरस क्या होते हैं, संतान को जन्म देते हैं। याद रखना है, अंडर यूज अंडा देने वाले को अंडर यूज कहते हैं, जरायुज संतान को जन्म देने वाले जरायुज कहलाते हैं। याद रख लेना है दोस्तों। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका क्या है, ये लास्ट टॉपिक है, लास्ट टॉपिक, उसके बाद हम लोग का क्या है, दूसरा चैप्टर आ जाएगा, ठीक है दोस्तों, दूसरा चैप्टर आपका मानव जनन आ जाएगा। तो हम लोग ये लास्ट टॉपिक देखते हैं और इससे आप लोग का टू मार्क्स आएगा, जो अभी कराने वाले हैं इससे टू मार्क्स का पक्का आता है, लिख के ले लीजिए आप लोग, अच्छे से नोट कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले जीवन काल, जीवन काल यानी किसका जो है कितना साल जीवन, जीवन अवधि है, ठीक है। जीवन अवधि जैसे होता है कि बटरफ्लाई है ना, जैसे बटरफ्लाई, बटरफ्लाई जो जीवित रहती है 102 सप्ताह रहती है, ठीक है दोस्तों। मधुमक्खी जो होती है वो 1 से 2 सप्ताह जीवित रहती है, नोट कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। दूसरा आपका फ्रूट फ्लाई, फ्रूट फ्लाई जो होती है वो आपका 30 दिन जिंदा रहती है, जीवित रहती है, याद रखना है। फ्रूट फ्लाई क्या होती है, 30 दिन जीवित रहती है। नेक्स्ट देखिए गुलाब, गुलाब जो होता है वो आपका 5 से 7 साल जीवित रहता है। गुलाब का जो पौधा होते हैं वो आपका क्या 5 से 7 साल जीवित रहते हैं। आपका बनाना, नेक्स्ट है बनाना मतलब केला, केला का जो पेड़ है वो 25,
तो याद रहेगा आप लोग को कि बनाना मतलब केला 25 साल जीवित रहता है, केला का जो पेड़ होता है वो आपका 25 साल जीवित। और राइस मतलब चावल, चावल मतलब धान जो लगाते हैं आप लोग, यानी उसमें क्या तीन से चार महीना ही जीवित रहता है, ठीक है दोस्तों। तीन चार महीना के बाद हम लोग क्या कर देते हैं, कटाई कर देते हैं, है कि नहीं। तो इसलिए याद रखना है राइस तीन से चार मंथ जीवन जीवित रहते हैं। नेक्स्ट देखिए बनियान ट्री, बनियान ट्री यानी बरगद का पेड़ जो है वो आपका क्या होता है, 200 साल जीवित रहता है। मोस्ट वीवीआई, ये क्वेश्चन याद रख लीजिएगा, ठीक है। आप लोग को वीवीआई भी बता दे रहे हैं कि बरगद का पेड़ के बारे में पूछेंगे कि बरगद का पेड़ कितना साल जीवित रहता है, तो वो आपका 200 साल जीवित रहता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका क्या है, कौवा यानी करो, करो जो है वो आपका 15 साल जीवित रहता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका क्या है, पैरोट तोता, तोता कितना साल, 140 साल जीवित रहता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका क्या है, टोर्टोइज, टोर्टोइज जो होता है वो आपका 100 से 150 साल जीवित रहता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका क्या है, क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल जो होता है वो आपका 60 साल जीवित रहता है। ये भी वीवीआई है, नोट कर लीजिएगा कि क्रोकोडाइल मगरमच्छ जो होती है वो आपका 60 साल जीवित रहती है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हॉर्स, हॉर्स जो होता है वो घोड़ा, घोड़ा कितना साल जीवित रहता है, तो 25 से 30 साल जीवित रहता है। नेक्स्ट देखिए कौवा, सॉरी काओ, काओ मतलब गाय, गाय जो होती है वो आपका 15 से 20 साल जीवित रहती है। नेक्स्ट देखिए एलिफेंट, एलिफेंट मतलब क्या, हाथी, हाथी कितने साल जीवित रहते हैं, वो 60 से 90 साल जीवित रहते हैं। नेक्स्ट देखिए डॉग, डॉग मतलब कुत्ता, कुत्ता कितने साल जीवित रहते हैं, 20 से 30 साल जीवित रहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो याद रहेगा, यहाँ से फिर से देख लीजिए, बटरफ्लाई, बटरफ्लाई 1 से 2 वीक, फ्रूट फ्लाई 30 दिन, रोज यानी गुलाब 5 से 7 दिन, बनाना 25 साल, राइस 3 से 4 महीना, उसके बाद बनियान ट्री वो 200 साल। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका क्या है, करो, करो मतलब क्या होता है, कौवा, कौवा जो होता है वो 15 साल, पैरोट मतलब तोता 140 साल। तोता के बारे में और बरगद के बारे में याद रखना है। तोता जो होता है वो 140 साल, बरगद का पेड़ 200 साल। इससे आपका क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट देखिए टोर्टोइज, टोर्टोइज जो होता है 100 से 150 साल, क्रोकोडाइल मगरमच्छ 60 साल। ये इसके बारे में भी पूछे गए हैं क्वेश्चन कि क्रोकोडाइल जो होते हैं वो 60 साल जीवित रहते हैं। नेक्स्ट देखिए कि हॉर्स 25 से 30 साल, यानी घोड़ा जो होते हैं 25 से 30 साल जीवित रहते हैं। काउ मतलब गाय 15 से 20 साल, एलिफेंट हाथी 60 से 90 साल, डॉग कुत्ता 20 से 30 साल। याद रहेगा दोस्तों, जो जिसको याद नहीं रहेगा आप लोग नोट कर लीजिएगा दोस्तों। और एक बात कि देखिए कोई भी जीव का जीवन काल जो है उनके साइज और आकार पर डिपेंड नहीं करता है। जैसे बताएं कि तोता जो होते हैं, तोता आपका बहुत छोटा सा परिंदा है, छोटा सा है ना, लेकिन वो 140 साल जीवित रहता है। लेकिन वहीं पर देखिए गाय, गाय जो है बहुत बड़ा है, लेकिन उनको तो ज़्यादा जीवित रहना चाहिए, लेकिन वो जो रहते हैं आपका 15 से 20 साल ही जीवित रहते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए कि कोई भी जीव का जीवन काल उनके जो है साइज मतलब आकार पर डिपेंड नहीं करता है। याद रहेगा, वो भी लिख लेना है। कभी पूछ दे कि यानी देखिए कभी पूछ दे कि कोई भी जीव का आकार
जो है उनके कोई भी जीव का उम्र मतलब जीवन अवधि उनके आकार पर निर्भर करता है, तो आप लोग को बोलना है नहीं करता है, क्योंकि साइज पर इसीलिए डिपेंड नहीं करता है क्योंकि जो है आपका तोता जो है एक छोटा सा पक्षी है, लेकिन वो जो है 140 साल जीवित रहते हैं, और काव यानी गाय जो होती है वो 15 से 20 साल ही जीवित रहती है। ठीक है दोस्तों, याद रहेगा। तो चलिए हम लोग का जो है यहाँ तक कंप्लीट हो गया, यानी आज जो है हम लोग का चैप्टर वन कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम लोग चैप्टर टू में चलेंगे। तो जो भी स्टूडेंट को अगर क्लास अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर टू में, मानव जनन में। तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज, take care, thanks for watching. Video को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों।